हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका द LALIT MISHRA SHOW में। मैं आज यहाँ पर आपकी एक समस्या को लेकर आया हूँ, उस पर डिस्कस करने के लिए। आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं मेरे पास, मेरे स्टूडेंट्स भी पूछते हैं और बाहर के स्टूडेंट्स भी पूछते हैं जो मेरे मेरे डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं है। उनका ये कहना है कि सर Topper बहुत सारे स्टूडेंट्स बन जाते हैं, क्या उसमें मैं कहीं दूर दूर तक फिट हो रहा हूँ? क्या सब उसमें फिट हो रहे हैं? क्या ज़्यादातर लोग Topper बन सकते हैं? कैसे बन सकते हैं Topper? बहुत ही जायज़ क्वेश्चन है आप लोगों का। क्या Topper बनने के लिए कुछ अलग सी क्वालिटीज़ की ज़रूरत होती है? यह भी बिल्कुल जायज़ क्वेश्चन है आप लोगों का। मैं आज उसी क्वेश्चन पर आपसे बात करूंगा। तो आपको मेरा शो देखने के लिए बहुत ही धन्यवाद जो आप मेरा शो देख रहे हैं, और यदि अच्छा लगे तो उसको लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो हम आगे बढ़ते हैं। Topper बनने के लिए हमें क्या चाहिए? Topper बन के हमें सफल होना है, तो इसके लिए सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा बच्चों कि सफलता है क्या चीज़, सफलता होती है क्या। तो सफलता जो आपने एक निर्धारित लक्ष्य ले लिया है, कुछ न कुछ आपका निर्धारित लक्ष्य है कि हमें 100% marks लाना है, 100% marks लाना है, उसको यदि आप पूरा कर लेते हैं, यही तो सफलता है। यानी सफलता आपका एक परिणाम है, रिजल्ट है, जो आप किसी लक्ष्य को पूरा करते हुए उसको लेते हैं, एक परिणाम है ये। तो उसके लिए हमें सबसे पहले लक्ष्य परिणाम ही क्यों है? तो जैसे मान लेते हैं किसान जब खेत में बीज बोता है, फसल लगाता है वो, तो उससे जो उसको अच्छा फसल मिल जाता है, अच्छी फसल उसको मिलती है, वही तो उसका, उसकी सफलता है। यानी सफलता यहाँ पर एक परिणाम के फॉर्म में आया। तो फिर Topper बनना क्या चीज़ है? तो Topper बनना आपका लक्ष्य है, और बाकी उसको करने के लिए आप जो जो करते जाते हैं वो भी एक तरह की बीच-बीच में कई सफलताएं आप प्राप्त कर रहे हैं। तो क्या सफलता प्राप्त करने में मुश्किलें नहीं आती हैं? क्या हमें मेहनत नहीं करनी पड़ती है? तो हाँ, मुश्किलें भी आएंगी, मेहनत भी करना पड़ेगा, मुश्किल आ सकती है और नहीं भी आ सकती है। तो अब बात यह है कि क्या किसान को भी मुश्किलें आती हैं? तो यस, मुश्किलें उसको भी आ सकती है। कभी उसको बहुत ज़्यादा उसमें पानी देना पड़ता है, कभी बारिश नहीं हुई तो, और पानी, पानी की व्यवस्था नहीं है तो पानी की व्यवस्था उसको करनी पड़ेगी।
उसी तरह से क्या उसको खूब मेहनत करनी पड़ती है? तो क्लियर आप जानते हैं मेहनत करनी पड़ती है। कुम्हार भी बहुत ज़्यादा मेहनत करता है जब उसको अपने बर्तन बनाने होते हैं। तो यानी आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी। आप एक फैसला ले रहे हैं क्योंकि आपको सफल होना है, आपको Topper बनना है, आपको हंड्रेड परसेंट marks चाहिए, तो उसके लिए आप उसमें बहुत सारे काम बीच में करते जाएंगे। जितने भी टॉपर्स को आप सुनते हैं उनके इंटरव्यूज सुनिए, आपको पता चलेगा वो क्या कह रहे हैं। उन्होंने Topper बनना एक लक्ष्य रखा तो है, लेकिन उनके माइंड में नहीं था कि Topper बनेंगे कि नहीं। वो Topper तो अपने आप वो बन गए, यानी सफलता उनको मिल गई, उनका परिणाम था। तो स्टूडेंट्स जब सफलता प्राप्त करने के लिए आते हैं उसके क्रम में, तो क्या होता है, उनको असफलता का स्वाद भी चखना पड़ता है, सबको चखना पड़ता है। यदि किसान भी अपने खेत में काम कर रहा है तो कभी-कभी ऐसी ऐसी बातें होती है कि जैसे अचानक ही सूखा पड़ गया, क्या उसको सफलता नहीं चखना पड़ता है? क्या उसके लिए वो मेहनत करना बंद कर देता है? समस्याएं तो आएगी बीच में, सब कुछ करना पड़ेगा। तो आपको क्या करना है, अपना एक लक्ष्य निर्धारित करना है, लक्ष्य सोचना है कि आपको कितने परसेंटेज marks चाहिए, आपको क्या करना है। यदि आपको 100% marks चाहिए तो आप अपने सेटिस्फैक्शन के हिसाब से तैयारी करेंगे। अपना सेटिस्फैक्शन यदि आपको मिलता है तो उतनी आपको तैयारी करनी है, क्योंकि स्टूडेंट्स को अच्छी तरह मालूम है कि उसको उसकी तैयारी कैसी है, वो उनको पता चलता रहता है। तो यदि आप सफलता को एक मुश्किल नहीं बनाएं, सफलता को मुश्किल नहीं बनाना है, सफलता प्राप्त करने के लिए मुश्किलें आ सकती है, ये अलग चीज़ है, सफलता को मुश्किल नहीं बनाना है। सफलता को यदि आप मुश्किल बनाएंगे तो आपके लिए सफलता प्राप्त करना मुश्किल हो जाएगा, असंभव भी हो सकता है। बहुतों के लिए असंभव हो जाता है, ये इम्पॉसिबल वर्ड यूज कर लेते हैं वो। तो और इम्पॉसिबल हो सकता है यदि हम सफलता को इम्पॉसिबल मान लें। यदि हम कोई भी काम करते जा रहे हैं तो उसमें सफलता मिलेगी ही मिलेगी, यदि हम सही डायरेक्शन में जा रहे हैं तो। जैसे यदि आप यहाँ से आगरा के लिए चल पड़ते हैं और सही आपने रास्ता लिया हुआ है तो आपको आगरा पहुंचने में सफलता मिलेगी ही मिलेगी, आगरा आप पहुंच ही जाएंगे। लेकिन आपने यदि गलत रास्ता लिया हुआ है, आपके माइंड में है ही नहीं कि मुझे आगरा पहुंचना है, सीधे आप चल पड़े हैं, जो कि आप लोगों में से ज़्यादातर करते हैं, सीधे पढ़ना शुरू कर देते हैं, कुछ पढ़ लेते हैं, फिर क्या होता है, बीच में हमारी जो लय बना हुआ पढ़ने का, जो क्रम बना हुआ टूट जाता है, क्योंकि आपके मन में एक निर्धारित लक्ष्य नहीं है, इसलिए आपको सफलता नहीं मिलती है। तो सफलता मिलती है या नहीं मिलती है, बात की बात है। सबसे पहले सफलता के बीच में हमें असफलता का स्वाद लेना पड़ता है। कैसे लेना पड़ता है? जैसे आप टेस्ट में अचानक ही जो marks आपने चाहा वो नहीं मिला तो आप लोग परेशान हो जाएंगे। यदि ऐसे परेशान होने लगे और फिर प्रयास छोड़ दें, फिर कोशिश छोड़ दें, फिर आगे अटेम्प्ट करना छोड़ दें, आगे ट्राई करना छोड़ दें, तो क्या हमें दोबारा सफलता मिल सकती है? तो नहीं मिल सकती है। जैसे थॉमस अल्वा एडिसन को एक हजार बार असफलता का स्वाद चखना पड़ा, लेकिन उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि हमने एक हजार तरीके ढूंढे हैं असफल होने के, यानी एक हजार बार असफल होने में सफलता पाई है, उनका यह कहना था। तो उन्होंने क्या किया, इसको असफलता को भी सफलता से जोड़ दिया, तो ये भी एक सफलता है। क्यों? क्योंकि उनको एक हजार अपने में कमियां ढूंढ ली उन्होंने कि जिसकी वजह से वो सफल नहीं हो पा रहे थे। थॉमस अल्वा एडिसन एक हजार कमियां उन्होंने ढूंढ ली जिसकी वजह से वो सफल नहीं हो पा रहे थे। उसी तरह से यदि हम टेस्ट में असफल होते हैं तो आपको बहुत ही अच्छी सफलता मिल रही है। आपका कौन-कौन सा पक्ष कमज़ोर है, कौन-कौन सा सब्जेक्ट आपका कमज़ोर है, कहाँ कहाँ पर कौन-कौन सा टॉपिक आपका कमज़ोर है, आपको पता चलता जाता है। तो इसमें क्या अच्छा होता है कि हम अपनी टेस्ट खुद ही लेते रहें। एक मैंने इंटरव्यू सुना था स्तुति खांडवाल का, जो एक साथ बारह एग्जामों में, ट्वेल्व एग्जाम्स में, ट्वेल्व टाइप्स के एग्जाम्स में अच्छी रैंक्स लाई। एमआईटी तक के पेपर में उन्होंने अच्छा रैंक्स लिया, जिसकी वजह से उसको 90 परसेंट स्कॉलरशिप मिलने का लक्ष्य मिल गया। उनको 90 परसेंट स्कॉलरशिप मिल सकता था। तो कैसे ये संभव हुआ? उन्होंने ये संभव करके उन्होंने दिखाया, क्योंकि उनके मन में था, उन्होंने सफलता को एक मुश्किल नहीं बनाया। उनको पता था कि यदि वो मेहनत कर रही है और सही जग, सही तरीके से मेहनत कर रही है तो उसको सफलता तो मिलनी है, सफलता मिलेगी ही मिलेगी उनको। तो हमें क्या करना है, सफलता की डेफिनेशन में नहीं जाना है, क्योंकि सफलता एक परिणाम है और लगातार चलने वाली प्रोसेस है। क्या आप एक बार सफल हो जाते हैं किसी भी चीज़ में तो क्या आपका वो लास्ट डेस्टिनेशन हो जाता है? तो नहीं, उसके बाद फिर आपको दोबारा आगे की तैयारी करनी पड़ेगी, आपको दोबारा आगे चलना पड़ेगा। क्या हम फर्स्ट क्लास में यदि हम पास हो गए या उसमें हमने स्कोर कर लिया अच्छी मार्क, अच्छे marks, तो क्या हम सेकंड क्लास के लिए दोबारा तैयारी नहीं करेंगे? सेकंड क्लास के लिए करेंगे। ऐसे करते करते ट्वेल्थ क्लास तक जाएंगे।
तो यानी हमारा एक क्रम बना हुआ है। फिर यदि हम उसके बाद किसी कॉलेज में जाते हैं, चाहे वो ट्रेनिंग कॉलेज हो, चाहे इंजीनियरिंग कॉलेज हो, चाहे नॉर्मल आप कहीं मास्टर्स या बैचलर्स की डिग्री करने के लिए जाते हैं, डिग्री लेने के लिए जाते हैं, क्या वहाँ पर भी आपको दोबारा उतनी मेहनत नहीं करनी होती है? तो दोबारा करनी पड़ती है। लेकिन यदि आपने शुरू से एक बना लिया है कि मुझे मेहनत करनी है, तो आप मेहनत करते जाएंगे, आपको उसी में मज़ा आएगा। तो यानी आपको सफलता प्राप्त करने के लिए अपनी मेहनत को एंजॉय करना है, बस अपने जो भी आप कर रहे हैं उसको एंजॉय करते हुए चलना है। जैसे हम कहीं भी जाते हैं, किसी भी रास्ते में पूरी तरह से एंजॉय करते हुए जाते हैं। हमारे मन में रहता है कि हमें ताजमहल देखना है, हमें वहाँ आगरा पहुँचना है, ये तो मन में रहता ही है। साथ में रास्ते में भी जाते हैं तो हम जहाँ जहाँ पहुँचते जाते हैं एक तरह से वो सारी सफलताएं हैं और उसको हम एंजॉय करते हुए जाते हैं। हम यहाँ तक आ गए, अब इसके आगे इतनी दूर बाकी है, हमें वहाँ पर जाना है, तो हम साथ में क्या करते हैं, पता करते रहते हैं कि हमें कहाँ पर जाना है और कितनी दूर जाना है, कितनी दूर बाकी रह गया रास्ता। तो वो भी यदि हम ढूंढते रहते हैं तो वो भी हमारी एक सफलता है। तो धन्यवाद। सफलता के ज़्यादा उसमें आप लोग उलझिए नहीं, हमें सिर्फ अपना काम करते जाना है, ये सिर्फ दिमाग में रखिए। मुझे लगता है कि आप लोगों के बहुत अच्छा लगा होगा वीडियो। धन्यवाद। हम फिर एक नए वीडियो लेकर फिर से उपस्थित होंगे।